हेलो बच्चों, कैसे आप सब? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। तो स्टार्ट करते हैं आपके मिड सेशन डीटीएस का केमिस्ट्री का सॉल्यूशन। इससे पहले का पोर्शन आपने अभी जस्ट कवर किया होगा। तो क्वेश्चन नंबर 11 आपको कह रहा है कि 120 ml of O2 takes 2 minute to pass through the hole और what volume of SO2, what volume of SO2 will pass through the hole in 3 minute. ठीक है, आपको जो है वो रेट ऑफ डिफ्यूजन से रिलेटेड क्वेश्चन दिया है। आपको पता होना चाहिए कि अगर हम वॉल्यूम की टर्म में बात करें तो रेट जो है वो अपने पास होता है क्या, volume divide by time taken. ठीक है ना, ये diffused volume upon time taken, ये अपने पास क्या होता है, एक तरीके से रेट ऑफ डिफ्यूजन होता है। तो यहां पर मैं ऐसा बोलूंगा कि हमारे पास एक तो O2 है, एक क्या है SO2 है, तो मैं ऐसा बोलूंगा कि VO2 upon time taken by O2, और दोनों को रेशियो में ले लेते हैं तो VSO2 और ये time taken by SO2 is equal to, नीचे तो आएगा हमारे पास मोलर मास ऑफ O2 और ऊपर चला जाएगा molar mass of SO2। Clear है बात? तो यहां पर आपको बोल रहा है कि 120 ml तो O2, O2 तो 2 मिनट लेती है, तो यहां पर ये तो आपको दे दिया कितना 120, तो इसको तो मैं लिख लेता हूं 120 डिवाइड बाय O2 का टाइम टेकन कितना है 2 मिनट। और फिर आपको पूछ रहा है कि SO2 का वॉल्यूम आपसे पूछा है, यानी कि VSO2 पूछा है, time taken by SO2 is 3 minute. ठीक है, तो ये आपको जो है वो वॉल्यूम SO2 का पूछा है, time taken by SO2 is 3 minute is equal to under the root MO2, ये आपको पता है कितना 32 और ये कितना हो जाएगा फिर 64 हो जाएगा। और इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर वॉल्यूम ऑफ SO2 ये हमारे पास निकल के आएगा कितना 180 बाय रूट टू। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है वो अपना क्या रहेगा, सही रहेगा। उम्मीद करते हैं आपने एक क्वेश्चन ठीक किया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन आपको दिया है Z, यानी कि जो अपने पास एक तरीके से Z होता है, कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर होता है, और P है ना, इन दोनों के रिलेशन से क्वेश्चन है। आपको ये बोल रहा है in the following compressibility factor Z versus pressure graph at 300 kelvin. आपको बोल रहा है compressibility of CH4 at pressure less than 200 bar, यानी कि देखो जरा इससे कम प्रेशर पर ये डेविएशन कैसा है, नेगेटिव डेविएशन है। ठीक है, तो अब आपको बोल रहा है कि deviates from ideal behaviour because, यानी ये नेगेटिव डेविएशन क्यों हुआ। तो हम Z निकालने का तरीका एक तो हमारे पास होता है क्या PV अपॉन RT, दूसरा Z निकालने का तरीका होता है V real upon V ideal. ठीक है, तो अब देखो नेगेटिव डेविएशन आ रहा है, यानी Z की वैल्यू क्या है एक से कम, और Z की वैल्यू एक से कम आ रही है, यानी volume of real, volume in real condition will be less than volume in ideal condition. Clear है बात? तो वॉल्यूम अगर कम आ रहा है तो यानी मॉलिक्यूल्स जो है वो पास पास आएंगे, उनके बीच में अट्रैक्शन फोर्स ज्यादा है, तो मॉलिक्यूल जो है वो पास पास आ रहे हैं, इसकी वजह से जो है वो Z की वैल्यू एक से कम आ रही है, अट्रैक्शन फोर्स ज्यादा है, इसकी वजह से ये जो है वो 200 से कम पर क्या हो रहा है, नेगेटिव डेविएशन शो हो रहा है। तो अब स्टेटमेंट पढ़ते हैं, the molar volume of CH4 is less than its molar volume in the ideal state. बिल्कुल भैया सही बात है कि आइडियल स्टेट से आइडियल स्टेट में जितना वॉल्यूम आना चाहिए उतना नहीं आएगा, उससे कम आएगा, क्योंकि अट्रैक्शन फोर्स जो है वो क्या है, इफेक्टिव है। फिर आपको आगे बोल रहा है, ये तो हो गया ठीक अपना, the molar volume of CH4 is same as ना, सेम तो हो ही नहीं सकता, अगर सेम होता तो Z की वैल्यू 1 आती। फिर आपको बोल रहा है intermolecular attraction, interaction between CH4 molecule decrease, decrease नहीं हुई है, ये तो इंक्रीज हो गए, तभी तो वॉल्यूम कम आएगा। फिर the molar volume of CH4 is more than, more than होता तो पॉजिटिव डेविएशन आता, इस कंडीशन में मोलर वॉल्यूम जो है वो क्या मिलेगा आपको, ज्यादा मिलेगा। तो उम्मीद करते हैं क्वेश्चन आपका ठीक गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 13 देखिएगा आपको क्या बोल रहा है। A collapsed polythene bag of 3 liter capacity is partially filled by 1 liter of helium gas at 0.3 atm pressure at 300 Kelvin. ठीक है, क्या टोटल कैपेसिटी उसकी 3 लीटर है और अभी उसमें जो है वो 1 लीटर हीलियम गैस भरी है, है ना, 1 लीटर हीलियम गैस है और उसका प्रेशर आपको दे दिया 0.3 और टेम्परेचर दे दिया 300 केल्विन। तो मैं एक काम करता हूं, मैं पहले वॉल्यूम निकाल लेता हूं या मोल निकाल लेता हूं। तो moles of helium PV by RT होगा, तो प्रेशर तो दिया है इतना, वॉल्यूम जो है वो 1 लीटर है, आर आर रहने दो, टेम्परेचर जो है वो कितना हो गया 300 केल्विन। तो ये अपने पास जो है इनिशियली उसके मोल आ गए। तो ये मेरे पास मोल कितने आ गए, मोल आ गए भैया, ये कैंसिल होगा तो, अ, वन बाय थाउजेंड आर, ये तो मेरे पास जो है वो हीलियम के मोल है। क्लियर है बात। फिर आपको आगे बोल रहा है subsequently enough neon gas is filled to make total pressure 0.4 atm at 300 Kelvin. फिर इसमें क्या कर दिया भैया, और ज्यादा भर दी, इसमें जो है वो बेसिकली नियॉन गैस भी भर दी, 0.4 एटीएम प्रेशर हो गया नया 300 kelvin. The mole fraction of neon gas in bag is. अब मैं ये मान के चलूंगा कि जो नया वॉल्यूम है वो कितना हो चुका है, नया वॉल्यूम जो है वो टोटल 3 लीटर हो चुका है नियॉन गैस भरने के बाद। तो मैं एन नियॉन तो ये निकालूंगा, तो अगेन मैं क्या करूंगा, पीवी बाई आरटी लगाऊंगा। तो अब नया प्रेशर हो चुका है कितना, 0.4, या फिर देखो कि नया प्रेशर जो होगा वो दोनों की वजह से होगा, तो यहां पर टोटल एन टोटल में निकाल लेता हूं। तो एन टोटल आ गया कितना, 0.4 इंटू वॉल्यूम कितना हो गया 3 लीटर डिवाइड बाय are, और ये टेम्परेचर कितना है 300 केल्विन। तो ये मेरे पास आ जाएगा कितना, 4 बाय थाउजेंड आर. क्लियर है बात। ये एन टोटल आ गया, ये एन हीलियम। अब आपको आगे पूछा है कि the mole fraction of neon in bag is, तो भैया मेरे पास नियॉन के मोल कितने आ जाएंगे, एन नियॉन, तो ये आ जाएगा N total minus N H E. तो एन टोटल आ गया 4 बाय थाउजेंड आर माइनस, और एन एच ई कितना है, ये है भैया 1 बाय थाउजेंड आर. क्लियर है बात। तो ये मेरे पास आ गया कितना, 3 बाय थाउजेंड आर, ठीक है। तो ये मेरे पास नियॉन के मोल आ गए। अब आपको तो मोल फ्रैक्शन पूछा है, तो mole fraction of neon is equal to, तो मोल फ्रैक्शन हम कैसे निकालेंगे, खुद के मोल अपॉन सबके मोल। तो खुद के मोल तो कितने हैं, थ्री बाय थाउजेंड आर, और टोटल मोल कितने आ गए मेरे पास अभी, टोटल मोल आए थे फोर बाय थाउजेंड आर। तो आर से आर क्या हो गया, कैंसिल, तो मेरे पास मोल फ्रैक्शन आ गया कितना, three by four. Option number third is correct. उम्मीद करते हैं क्वेश्चन ठीक रहा होगा आपका। नेक्स्ट अपने पास है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, देखिएगा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन बोल रहा है substitute, substitute natural gas SNG is a gaseous mixture containing methane, ठीक है, इसमें CO2 है, मीथेन है, that can be used as a fuel. One of the one reaction to produce SNG is described by, ठीक है, आपको जो है वो एक रिएक्शन दे रखी है जिससे हम क्या बनाया एसएनजी इस रिएक्शन से बना सकते हैं। एक रिएक्शन दे रखी है four C O eight H two C H four C O two और एच टू। आगे आपको बोल रहा है use the following information as necessary to estimate delta H for above reaction per mole of CO2। देखो जी कि इस रिएक्शन के लिए हमें क्या करना है भैया, एक तरीके से डेल्टा एच कैलकुलेट करना है ऊपर वाली रिएक्शन के लिए, और नीचे आपको कुछ इंफॉर्मेशन दी है, तो इन रिएक्शंस की हेल्प से आपको इस रिएक्शन के लिए डेल्टा एच कैलकुलेट करना है। देखते हैं, चेक करते हैं। देखो जी कि सबसे पहले जो है वो मैं काम करूंगा, देखो इस रिएक्शन का डेल्टा एच अगर आपको निकालना है तो इस रिएक्शन का डेल्टा एच निकालने के लिए हीट ऑफ फॉर्मेशन की टर्म में, हीट ऑफ फॉर्मेशन की टर्म में हीट ऑफ रिएक्शन कैसे लिखते हैं कि total heat of product minus total heat of formation reacted. तो प्रोडक्ट साइड जो है मैं ऐसे लिखूंगा, देखो जरा, two of heat of formation of H two O, ठीक है, plus heat of formation of CO two plus three heat of formation of C H four, ठीक है, और फिर इसमें से ये पूरा जो है इसमें से मेरे को माइनस करना पड़ेगा। हाइड्रोजन का हीट ऑफ फॉर्मेशन तो कितना है, जीरो है, क्योंकि ये तो अपनी एक थर्मोडायनेमिक रेफरेंस स्टेट में है, तो थर्मोडायनेमिक रेफरेंस स्टेट में कितना होगा, जीरो होगा। फिर यहां पर आ जाएगा four heat of formation of CO, clear है। तो अगर मेरे पास ये सारे डेटा आ जाए तो इस रिएक्शन की हीट ऑफ फॉर्मेशन मेरे पास निकल सकती है, आ सकती है। अब ये सारे डेटा के लिए देखना जरा, सबसे पहले H2O की हीट ऑफ फॉर्मेशन है या नहीं है ये चेक कर लेते हैं। भैया इस रिएक्शन में देखो आपको H2O दे रखा है, लेकिन ये दो मोल दे रखा है, ठीक है, तो इसका मतलब हीट ऑफ फॉर्मेशन तो वन मोल के लिए डिफाइन होती है, तो इसलिए मेरे को इसको क्या करना पड़ेगा, दो से डिवाइड करना पड़ेगा। तो दो से डिवाइड करके रखूंगा तो मेरे पास जो इक्वेशन देखना यहां पर बना रहा हूं, delta H is equal to, आप साथ साथ इसको सॉल्व करते चले, है ना, तो यहां पर मेरे पास आ जाएगा कितना, टू इंटू और ये माइनस का कितना है फिफ्टी फाइव मतलब 571.6 डिवाइड बाय 2, ये तो आया heat of formation of H2O, ठीक। फिर मेरे को चाहिए heat of formation of CO2। अब ध्यान से देखिएगा, ये दो रिएक्शन है, लेकिन इस रिएक्शन में ये heat of formation of CO2 नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि यहां पर दो मोल, पहली बात तो ये कि दो मोल CO2 का फॉर्मेशन हो रहा है, दूसरी बात ये कि ये CO2 का फॉर्मेशन थर्मोडायनेमिक रेफरेंस स्टेट से नहीं हो रहा है। तो अगर मेरे को heat of formation of CO2 निकालना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, पहले इन दोनों रिएक्शंस को ऐड करना पड़ेगा और इन दोनों रिएक्शन को ऐड करके बाद में दो से डिवाइड करना पड़ेगा, तो heat of formation of CO2 आएगा। तो अगर मैं इनको ऐड करता हूं तो इनका डेल्टा एच भी क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा। तो डेल्टा एच जब ऐड होगा तो मेरे पास ये ओवरऑल आएगा, देखो जरा दोनों को ऐड करूंगा तो सेवन, ये एट और ये आ जाएगा सेवन माइनस का सेवन एटी सेवन, और ये दो मोल ऑफ CO2 के लिए आया तो एक मोल के लिए डिवाइड बाय टू, तो यहां पर मेरे पास जो है वो heat of formation of CO2 जो आएगा ना वो आएगा माइनस का seven eighty seven divide by two. ये मेरे पास heat of formation of CO2 आया है। फिर मुझे चाहिए heat of formation of CH4, तो भैया देखना जरा ध्यान से, नीचे वाली reaction heat of formation of CH4 को डिफाइन कर रही है, तो यहां पर ये मेरे पास आ जाएगा निकल के प्लस माइनस का 74.8 माइनस 74.8, ठीक है, ये आ गया heat of formation of CH4। फिर मेरे को जो है इसमें से माइनस करना पड़ेगा heat of formation of CO। ध्यान से देखिएगा, ये वाली रिएक्शन जो है इसमें CO की हीट ऑफ फॉर्मेशन आ सकती है अगर मैं इसको दो से डिवाइड कर दूं, क्योंकि हीट ऑफ फॉर्मेशन हमेशा एक मोल के लिए डिफाइन होती है, तो इसको आपको दो से क्या करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा। तो माइनस यहां पर मैं लिखूंगा कि माइनस का two two one by two, ये लो जी। अब ये इक्वेशन बनी है इस रिएक्शन के लिए, डेल्टा एच निकालने का तरीका यही है, यहां से सॉल्व करोगे तो आंसर आएगा हमारे पास कितना, 747.5, ठीक है। तो इस इक्वेशन को आपको क्या करना है, सॉल्व कर लेना। उम्मीद करते हैं क्वेश्चन का कंसेप्ट आपके समझ में आया होगा। बहुत ही सिंपल सा काम है, केवल हीट ऑफ फॉर्मेशन की डेफिनेशन को आपको ध्यान से पढ़ना है। एक बार मैं आपको बोलूंगा कि वीडियो को रिवाइंड करें, वापस से देखें, समझ में आ जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 15 देखिएगा, आपको बोल रहा है which of the following statement are correct, कौन से कथन सत्य है। तो सबसे पहला आपको बोल रहा है कि डेल्टा एच यानी heat of formation of CO2 is same as heat of combustion of carbon graphite. बिल्कुल भैया, दोनों की हीट ऑफ फॉर्मेशन या दोनों के लिए जो है वो सेम होती है। क्यों? क्योंकि अगर मैं क्या करूंगा, कार्बन ग्रेफाइट की कार्बन ग्रेफाइट की हीट ऑफ कंबशन की रिएक्शन लिखूंगा तो ये आएगा, और एक्चुअल में ये रिएक्शन जो है वो heat of formation of CO2 को भी डिफाइन करती है। तो इसका मतलब जो इसकी हीट ऑफ कंबशन है वो ही इसकी हीट ऑफ फॉर्मेशन है। तो इसका मतलब पहला स्टेटमेंट अपना क्या है, बिल्कुल सही है। सेकंड आपको ये बोल रहा है all exothermic reaction have a free energy change negative, क्या सभी ऊष्माक्षेपी अभिक्रियाओं के लिए डेल्टा जी की वैल्यू नेगेटिव है? ऐसा कोई जरूरी नहीं है, क्योंकि delta G is equal to हमारे पास delta H minus T delta S होता है।
तो यहाँ पर डेल्टा जी की वैल्यू जो है वो डेल्टा एस पर भी डिपेंड कर रही है, तो इसलिए ये वाला स्टेटमेंट ठीक नहीं है। फिर नेक्स्ट चलते हैं अपन, आपको आगे बोल रहा है for a reaction N two plus O two is converting into two N O. आपको आगे बोल रहा है कि the heat at constant pressure, heat at constant pressure का मतलब होता है भैया जी डेल्टा एच, ठीक, and heat at constant volume at a given temperature are same. Heat at constant volume का मतलब होता है डेल्टा ई, और डेल्टा एच और डेल्टा ई के बीच में रिलेशन जो आता है वो आपको पता होना चाहिए, delta H equal to delta E plus delta N G R T, ये दोनों के बीच में रिलेशन होता है। और अगर डेल्टा एन जी की वैल्यू जीरो आ जाए तो दोनों इक्वल भी आ जाएगी, तो इसके लिए डेल्टा एन जी जीरो है, इसका मतलब ये स्टेटमेंट ठीक है, दूसरा ठीक नहीं है, पहला ठीक है। आगे आपको एक फोर्थ स्टेटमेंट में बोल रखा है if x one, x two and x three are enthalpies of H, H, O, O and O H bond respectively and x4 is the enthalpy of vaporization of water, then standard enthalpy of combustion of hydrogen. तो आपको हाइड्रोजन के कंबशन की एंथैल्पी बतानी है। जो डेटा है एक बार मैं नोट कर लेता हूं, आपको एच एच, आपको ओ ओ और आपको ओ एच, ये बॉन्ड एंथैल्पीज दे रखी है। ये दे रखा है x1, ये दे रखा है x2 और ये दे रखा है कितना x3। और आपको heat of vaporization H2O liquid to H2O vapour, हाँ ये दे रखा है कितना delta H equal to x four. और आपको जो है ना वो क्या करना है, आपको हाइड्रोजन की हीट ऑफ कंबशन, एक मोल को जलाऊँगा, कंप्लीटली जलाऊँगा तो ये अपने पास रिएक्शन बनेगी H2O लिक्विड, ठीक। तो इस रिएक्शन के लिए डेल्टा एच आपको पूछ रखा है। मान लो इस रिएक्शन की एंथैल्पी डेल्टा एच है, अब क्योंकि आपको जो डेटा दिए है वो बॉन्ड एंथैल्पी के हैं, इसलिए मुझे जो है वो सारे के सारे जो है गैसियस स्टेट में चाहिए, क्योंकि बॉन्ड एंथैल्पी को हमेशा हम गैसियस स्टेट में ही डिफाइन करते हैं। तो इसलिए मैं इसको और इसको, इन दोनों इक्वेशन को ऐड कर देता हूं। तो इन दोनों इक्वेशन को जब ऐड करूँगा तो हमारे पास इक्वेशन बनेगी H two gas plus half O two gas is converting into H two O, और ये क्या आया हमारे पास वेपर। तो इसका जो है वो अपने पास आ जाएगा डेल्टा एच प्लस एक्स फोर, यानी इस ओवरऑल रिएक्शन के लिए हीट ऑफ रिएक्शन अपने पास ये निकल के आ गई। क्लियर है बात? अब जो है वो इसमें आपको क्या करना है, इसको डेल्टा एच को हीट ऑफ, अ, या बॉन्ड एंथैल्पी के टर्म में लिखना है, तो heat of reaction is equal to total bond enthalpy of reactant minus total bond enthalpy of product. तो यहाँ पर मैं लिखूँगा bond enthalpy of H H plus half into bond enthalpy of O O minus, अब एच टू ओ में दो ओ एच बॉन्ड है तो यहाँ पर मैं करूँगा twice of bond enthalpy of O H, ठीक है। डेटा रख देते हैं, तो आपको तो जो है डेल्टा एच की वैल्यू चाहिए थी, तो इधर जाएगा तो एक्स फोर क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। Bond enthalpy of H H is x one plus bond enthalpy of O O is x two by two हो जाएगा, माइनस ट्वाइस ऑफ एक्स थ्री और माइनस एक्स फोर, यानी कि हाइड्रोजन की हीट ऑफ कंबशन जो है वो ये वाली आएगी। अगर आपको यही चीज दे रखी है तो इसका मतलब अपना ये स्टेटमेंट भी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि इसमें एक तो ए सही है, बी गलत है, सी सही है, डी सही है, ए सी डी स्टेटमेंट मतलब option number fourth is correct. Next question की तरफ चलते हैं। तो बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। In the PV graph of an ideal gas given below, the work done in complete cycle ABCD in joule. आपको वर्क डन की वैल्यू पूछिए और वो भी किसमें, जूल में पूछिए। तो यहां पर जो है वो आपको क्या करना, बहुत ही सीधा सा काम है कि पीवी कर्व का जो एरिया होता है यही क्या होता है जी, वर्क डन होता है। अब पी एटीएम में दे रखा है और वॉल्यूम जो है वो लीटर में दे रखा है, तो पहले तो मैं एरिया निकालता हूं इसका। तो ये तो कितना आ जाएगा अपने पास, ये तो आ जाएगा फोर, और ये वाली कितनी आ जाएगी फिफ्टीन, और फिफ्टीन माइनस सिक्स कितना आ गया नाइन, तो ये आ गया कितना थर्टी सिक्स लीटर एटमॉस्फेयर। अब देखना ये वर्क डन पॉजिटिव होगा कि नेगेटिव होगा, तो साइकिल कैसा है, क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज साइकिल है तो वर्क डन नेगेटिव, तो डब्ल्यू की वैल्यू आएगी माइनस थर्टी सिक्स लीटर एटमॉस्फेयर। लेकिन आपको तो जूल में पूछा है, तो जूल में पूछा है तो आपको पता होना चाहिए one litre atmosphere equal to one zero one point three joule होता है, तो इसी को आपको one zero one point three से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आएगा three six four six point eight joule. तो ये है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। नेक्स्ट है हमारे पास क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। देखिएगा आपको क्या बोल रहा है, when one gram equivalent of each acid HA and HB are neutralized separately by NaOH। देखो HA को भी NaOH के साथ क्या करवा दिया, न्यूट्रल किया, HB को भी NaOH के साथ क्या करवा दिया, न्यूट्रल करवा दिया, है ना। और दोनों ही जो है वो यहां पर हमारे पास बनेगा NAA और प्लस साथ में H2O, यहां पर बनेगा NAB और साथ में बनेगा क्या, H2O, ठीक है। यहां पर भी हमारे पास, यहां आपको हीट ऑफ न्यूट्रलाइजेशन दे रखा है कितना, डेल्टा H इसका दे रखा है माइनस का 43 और यहां पर डेल्टा H minus का 27। माइनस इसलिए क्योंकि हीट ऑफ न्यूट्रलाइजेशन हमेशा रिलीज होती है, यहां ज्यादा हीट रिलीज हुई, यहां कम हीट रिलीज हुई। इसका मतलब यह है कि भैया देखो कि रिलीज कितनी होनी चाहिए, ये तो फिक्स है 57.1 किलो जूल हीट जो है वो रिलीज होनी चाहिए, लेकिन यहां पर कम रिलीज हो रही है, इसका मतलब ये वीक है, ये भी वीक है, और यहां पर और कम हो रही है, इसका मतलब एच बी जो है ना वो ज्यादा वीक है, क्योंकि इसको तोड़ने के लिए आपको ज्यादा हीट, ये एक्स्ट्रा हीट जो भी बची है 57.1 से जो डिफरेंस आ रहा है वो कहां चला गया, वो इसको तोड़ने के काम में आ गया है। तो इसका मतलब एच ए भी वीक है, एच बी भी वीक है, और एच ए और एच बी में से ज्यादा स्ट्रॉन्ग कौन सा है, तो H A is stronger than H B, ये कंक्लूजन आ सकता है। फिर जो है वो यहां से मैं ऐसे भी बोल सकता हूं कि K A of H A is greater than K A of H B, आप ऐसा भी बोल सकते हो।
पीएच जो है वो किसकी ज्यादा होगी, पीएच जो है वो एचबी की ज्यादा होगी, क्योंकि एचबी वीक है, वीक की पीएच क्या होगी, ज्यादा होगी। तो चेक करते हैं, both HA and HB are weak, बिल्कुल दोनों वीक है, क्योंकि अगर कोई स्ट्रॉन्ग होता तो हीट कितनी होनी चाहिए थी, वन इक्विवेलेंट की 57.1 होनी चाहिए थी, जो कि नहीं है। Ionization constant of HA is greater than that of HB, ये भी ठीक है, है ना, वही तो लिखा है। Enthalpy of ionization of HB is greater than that of HA, ये भी ठीक है, क्योंकि यहां पर जो है वो कितनी 27 किलो जूल हीट रिलीज हुई, तो जो डिफरेंस है, ज्यादा डिफरेंस मतलब इसको तोड़ने के लिए ज्यादा हीट की जरूरत है, उसी को तो बोलते हैं enthalpy of ionization. pH of 1 molar HA is greater than pH of 1 molar HB, ये गलत है, हाँ कम होगी क्योंकि ये तो स्ट्रॉन्ग है, स्ट्रॉन्ग की पीएच क्या होगी, कम होगी, तो ए सही है, बी सही है और सी सही है। Option number second is the correct. ठीक है, तो ये हो गया अपने पास क्वेश्चन नंबर 17। क्वेश्चन नंबर 18 देखिएगा, ये आपको बोल रहा है n molecules of an ideal gas at temperature T1 and pressure P1 are contained in a closed box। ठीक है कि भैया n molecule है, टेम्परेचर अभी T1 है, प्रेशर अभी P1 है। फिर आपको बोल दिया if the molecules in the box gets doubled, molecule जो है वो दुगने कर दिए, यानी ये N1 है और अब इसको जो है वो कितना कर दिया, 2n1 कर दिया या फिर 2n कर दिया। पहले जो है वो n है, चलो n ले लेता हूं, तो फिर कितना कर दिया, 2n कर दिया। ठीक है, तो कीपिंग काइनेटिक एनर्जी सेम, और दोनों ही केस में काइनेटिक एनर्जी इक्वल है। यहां पर मैं कहता हूं काइनेटिक एनर्जी 1, यहां पर काइनेटिक एनर्जी 2, दोनों इक्वल है। तो if new pressure is P2 and temperature is T2 then, तो भैया देखो काइनेटिक एनर्जी जो है वो आपको पता होना चाहिए केवल टेम्परेचर का फंक्शन होती है। एवरेज काइनेटिक एनर्जी की बात करें तो kinetic energy is equal to हम बोलते हैं क्या, three by two R T. ठीक है, ये हमारे पास फोर वन मोल, अगर मान लो एन मोल है या एन मॉलिक्यूल है तो उस केस में काइनेटिक एनर्जी हमारे पास हो जाएगी three by two N R T. ठीक है, इसको जो है वो आप एन आर टी कर दो, ये लो। ठीक, तो काइनेटिक एनर्जी प्रेशर पर डिपेंड नहीं करती है, पहली बात तो ये। तो प्रेशर तो उतना ही होगा, यानी P1 one equal to P two, ये अपने पास आएगा P1 one equal to P two, तो ऐसा एक में ही है, यहाँ पर जो है बाई डिफॉल्ट मतलब P1 जो है वो मिसिंग है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, ऐसा एक में ही है। अब ये चेक करते हैं कि ये रिलेशन आता है कि नहीं आता है, तो मैं यहां से ऐसा बोलूंगा, देखो जी kinetic energy 1 is equal to kinetic energy 2, तो काइनेटिक एनर्जी 1 तो मैं बोल दूंगा एन वन टी वन, है ना, क्योंकि दोनों को रेशियो में ले रहे हैं, बाकी तो कैंसिल हो जाएगा, ये हो जाएगा एन टू टी टू, और N two equal to two N one, double है, तो N one T one is equal to two N one T two, ये कैंसिल हुआ तो two T two is equal to आ गया टी वन बाय टू। तो बिल्कुल ये रिलेशन ठीक आ रहा है, इसका मतलब option number second is correct. तो ये है क्वेश्चन नंबर 18। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 19, देखिएगा आपको क्या बोल रहा है, in a thermodynamic process Pressure of a fixed mass of gas is changed in such a manner that the gas release 20 joule of heat. Gas ने 20 जूल हीट क्या कर दी, रिलीज कर दी, यानी Q की वैल्यू जो है heat release by gas, heat release by system is negative, तो Q equal to minus twenty लूंगा। And 8 joule of work done on the gas, तो W की वैल्यू 8 जूल दे रखी है, अब ये पॉजिटिव लूंगा, work done on the gas, work done on the system is positive. If the initial internal energy of gas was 30, then the final internal energy of gas will be. तो भैया फर्स्ट लो लगा देते हैं, डेल्टा is equal to क्या होता है, Q प्लस W होता है, तो Q की वैल्यू माइनस ट्वेंटी प्लस का एट, तो ये आया माइनस का बारह, ये तो डेल्टा E। और delta E is equal to हमारे पास होता है क्या, E two minus E one is equal to minus का बारह। क्लियर है बात। तो अब इस केस में जो है वो मेरे को E1 तो दे रखा है कितना थर्टी, तो E two is minus thirty is equal to minus का ट्वेल्व, तो E2 आ जाएगा माइनस का ट्वेल्व प्लस का थर्टी, तो ये कितना आएगा प्लस का अट्ठारह जूल। तो यानी कि ये अपने पास E2 आएगा। ऑप्शन नंबर थर्ड जो है वो क्या है, सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखिएगा। One mole of a monoatomic ideal gas is first heated at constant volume by 100 degree centigrade. ठीक है कि भाई कांस्टेंट वॉल्यूम पर इसको डेल्टा टी आपको दे दिया एक तरीके से 100 constant volume by 100 degree centigrade, delta T नहीं है टी है, initial temperature 100। The change in internal energy is U1, तो delta U1 is equal to हम जानते हैं N C V delta T होता है, ठीक है ना। फिर आपको ये बोल रहा है next it is heated at constant pressure by 100 degree centigrade, again जो है वो कांस्टेंट प्रेशर पर और वही टेम्परेचर 100 पर ही इसको हीट किया है। The change in internal energy is delta U two, delta U two again जो है मैं क्या बोलूंगा N C V delta T. अब देखो मोल जो है वो गैस के कांस्टेंट है, सीवी इसका किसी भी गैस का जो है हमेशा क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, तो एन कांस्टेंट सीवी कांस्टेंट और इनिशियल टेम्परेचर भी दोनों का सेम है, तो इसका मतलब यह है कि डेल्टा यू की वैल्यू जो है ना वो इस चीज पर डिपेंड नहीं करेगी कि आप उसको कांस्टेंट प्रेशर पर लेके जा रहे हो कि कांस्टेंट वॉल्यूम पर, क्योंकि सीवी उतना ही रहना है, एन की वैल्यू उतनी रहनी है, तो डेल्टा यू भी क्या रहेगा, उतना ही रहेगा। तो delta U one by U two कितना होगा, उतना ही रहेगा, इक्वल रहेगा, तो यानी कितना रह जाएगा, वन रह जाएगा। तो ये है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी अपने पास। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, तो नेक्स्ट सेक्शन है अपने पास सेक्शन बी, सेक्शन डी, और इसमें जो है वो हमें करना क्वेश्चन नंबर चार। सबसे पहले देखिएगा, आपको बोल रहा है at one atmospheric pressure one litre N two and at point five ATM pressure two litre oxygen at constant temperature all are filled in a container of one litre, then the pressure in container of gaseous mixture. देखो ये आपको ऐसा बोल रखा है कि एक एटीएम प्रेशर पर एक लीटर N2 है ठीक है, तो पहले मैं N2 के मोल निकाल लेता हूं। तो कैसे निकालूंगा कि आपको जो है वो at 1 ATM P V by R और ये T का T कर देता हूं, तो ये आया 1 बाई आर टी। ठीक, फिर आपको बोल रहा है at point five ATM pressure 2 litre oxygen, तो NO2 निकाल लेता हूं। तो आपको जो है वो 0.5 और वॉल्यूम जो है वो आपको कितना दे रखा है 2 और ये आर टी, तो ये भी कितना आया, ये भी आ गया 1 बाई आर टी। क्लियर है बात। फिर आपको बोल रहा है are filled in a container of 1 litre, अब दोनों को 1 लीटर के कंटेनर में मिक्स कर दिया, तो जो एन फाइनल होगा वो क्या होगा, N N two plus N O two. ठीक है, और एन फाइनल के लिए मैं ऐसा कर दूंगा P final V final upon R T, temperature तो कांस्टेंट रहने वाला है, तो यहां पर मैं बोलूंगा देखो मान लो फाइनल प्रेशर पी फाइनल, ये वी फाइनल आर टी और इसके मोल है 1 बाई आर टी प्लस ये भी है 1 बाई आर टी, तो ये सब कैंसिल हो गया। ठीक है, वी फाइनल जो है वो आपको दे रखा है कितना, 1 लीटर, ये 1 प्लस 1 कितना हो गया 2, तो पी फाइनल कितना आ जाएगा 2 एटीएम, यानी कि फाइनल प्रेशर जो है वो अपने पास कितना होगा 2 एटीएम होगा। ठीक है ना, तो ये है क्वेश्चन नंबर 4। लास्ट क्वेश्चन है अपने पास क्वेश्चन नंबर 5। आपको इसमें ये बोल रखा है कि in how many processes the entropy change is positive और एंट्रोपी is increases. ठीक है, एंट्रोपी इंक्रीज हो रही है, तो यहाँ पर जो है वो cooling of nitrogen from 20 to minus fifty degree centigrade, भैया टेम्परेचर को कम करते हैं तो एंट्रोपी डिक्रीज होती है, इसका मतलब ये तो अपना नहीं है, आपको बोल रहा है एंट्रोपी इंक्रीज हो रही है, यहाँ डिक्रीज हो रही है, इधर सॉलिड एक है, इधर गैस बढ़ रही है, तो इसका मतलब यहाँ एंट्रोपी इंक्रीज हो रही है। यहाँ पर जो दो गैस मॉलिक्यूल है, इधर टोटल जो है चार गैस मॉलिक्यूल है, एंट्रोपी डिक्रीज हो रही है, हमें तो इंक्रीज वाले चेक करने हैं। इधर गैस है, इधर सारे सॉलिड है, डिक्रीज हो रही है। इधर जो है वो एक ही गैस है, इधर जो है वो ओवरऑल दो गैस के एटम हो गए, तो ओवरऑल इंक्रीज हो रही है। यहाँ पर desorption of gas from solid surface, gas जो वापस से डीसॉर्प्शन हो रहा है गैस का, हट रही है सॉलिड की सरफेस से, तो एंट्रोपी जो है यहाँ पर इंक्रीज ही होगी। मेल्टिंग ऑफ आइस, सॉलिड से लिक्विड बनेगा, बनेगा तो एंट्रोपी इंक्रीज ही होगी। Crystallization of sugar of from the solution, तो क्रिस्टलाइजेशन में एंट्रोपी जो है वो डिक्रीज होती है, इंक्रीज नहीं होती। बॉइलिंग ऑफ एग इंक्रीज होगी। नाइट्रोजन का प्रेशर कम किया, प्रेशर कम किया तो वॉल्यूम बढ़ेगा, तो इस केस में जो है वो हमारे पास एंट्रोपी इंक्रीज होगी। तो कितने प्रोसेस, 1 2 3 4 5 6, तो टोटल जो है वो 6 प्रोसेस हो गए, आंसर जाएगा 0 6। ठीक है, तो ये था आपका पेपर, उम्मीद करते हैं पूरा पेपर अच्छा गया होगा। फिर भी किसी प्रकार का कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट में मेंशन करें, CLC के चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.
Good morning students, मैं डॉक्टर मनीष डूडी। अपन बात करेंगे JEE Main के पेपर जो अपना है उसमें पहला क्वेश्चन क्या आया हुआ है, इनऑर्गेनिक के लिए बात करेंगे। इनऑर्गेनिक क्वेश्चन सॉल्व मैं कराऊंगा आपको। Which of the following would result in the formation of strongest pi bond if If the molecular axis is X axis, बेटा देखो यहाँ ध्यान दें, यहाँ सबसे इंपॉर्टेंट बात पहले क्या दे रखी है इसने, मॉलिक्यूलर एक्सिस एक्स एक्सिस दे रखी है। मॉलिक्यूलर एक्सिस का मतलब क्या है? वह एक्स जहां पर सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है, वह एक्स जहां पर सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है। ये कह रहा है स्ट्रॉन्गेस्ट पाई बॉन्ड कौन बनाएगा? <clears throat> देखिए बेटा ये सिग्मा बॉन्ड, ये क्या बनाएगा? ये तो सिग्मा बॉन्ड बनाएगा, ठीक है, एक्स एक्सिस पर। ये क्या बना सकता है? पाई बॉन्ड बना सकता है एक्स एक्सिस पर। ये भी क्या बना सकता है? पाई बॉन्ड बना सकता है एक्स एक्सिस पर, ठीक है बेटा। ये भी क्या बना सकता है? पाई बॉन्ड बना सकता है। पर इसमें क्या आ गया? फोर पी आ गया, तो, तो साइज बड़ी होगी, साइज बड़ी होगी तो अतिव्यापन या ओवरलैपिंग क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी। अब इन दोनों में बात करें, दूसरे और तीसरे ऑप्शन में बात करें तो बेटा जी देखिए ये <clears throat> ओवरलैपिंग ज्यादा अच्छी होती है क्योंकि two P pi, two P pi overlapping सबसे अच्छी, फिर two P pi three D pi, उस पश्चात two P pi three P pi, ये ओवरलैपिंग ऑर्डर आता है। ये डी वाली ज्यादा अच्छी क्यों होती है? क्योंकि इसमें देखिए बेटा डी कैसा होता है, झुका हुआ होता है ऐसा, ये नॉन एक्सियल डी होते हैं, ये झुके होते हैं, इसलिए इनमें अतिव्यापन की मात्रा क्या होती है, ज्यादा होती है। जबकि थ्री पी है, इसमें थ्री पी कैसा मिलेगा आपको, स्ट्रेट मिलेगा ऐसे, इसलिए इसमें अतिव्यापन की मात्रा कम होगी, तो अपना आंसर आ जाएगा थर्ड। नेक्स्ट बात करें, which of the following molecular geometry is not produced by sp3d hybridization? sp3d hybridization में कंडीशन बेटा कौन सी कौन सी बनती है? पांच सिग्मा, तीन सॉरी चार सिग्मा, एक लोन पेयर, तीन सिग्मा, दो लोन पेयर, दो सिग्मा, तीन लोन पेयर, ये कंडीशंस बनती हैं। इसमें बात करें, इसमें क्या बनेगी कंडीशन? इसमें सबसे पहले बनती है स्क्वायर प्लेनर बाई पिरामिडल। इसमें कौन सी बनती है बेटा? सी सौ। इसमें कौन सी बनती है? सी सौ। और इसमें कौन सी कंडीशन बनती है? टी शेप। और इसमें कौन सी कंडीशन बनती है अपने पास? लीनियर। तो कौन सी शेप अपने पास नहीं बन रही है? ट्रायंगुलर प्लेनर शेप का फॉर्मेशन नहीं हो रहा है, तो अपना आंसर आ जाएगा सेकंड। नेक्स्ट बात करें, all fluorine atoms are in same plane in, किसमें सभी फ्लोरीन एटम एक समान है? आप कैसे भी रखो, आप कैसे भी रखोगे उसको अपने को ये देखना है किसमें सारे फ्लोरीन एक समान है, सारे एक प्लेन में है। इसमें बात करें, इसमें क्या स्ट्रक्चर आ गई, टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर आ गई, तो अपन नीचे की तरफ रख देंगे उनको, तीनों को नीचे की तरफ रखेंगे, तीनों काटेंगे तो सारे एक प्लेन में हो जाएंगे। कार्बन और हाइड्रोजन एक प्लेन में नहीं रहेंगे, बाकी नीचे फ्लोरीन वाले एक प्लेन में आ जाएंगे, तो इसमें एक प्लेन में है। सी एल एफ थ्री में बात करें बेटा टी शेप है, टी शेप को आप ऐसे काटोगे तो सारे फ्लोरीन एक शेप में आ जाएंगे। इसमें बात की तो इसमें कौन सा हाइब्रिडेशन आ गया अपने पास, इसमें आ गया S P three D two hybridization आ गया, पांच सिग्मा एक लोन पेयर, पांच सिग्मा एक लोन पेयर। तो चारों फ्लोरीन को अगर अपन यहां रख देते हैं, इस प्लेन में रख देते हैं, तो सारे एक साथ कट जाएंगे, तो आंसर आ जाएगा अपना ऑल ऑफ these, सभी फ्लोरीन चारों में ही, सॉरी तीनों में ही सारे फ्लोरीन एक पार्ट में है। नेक्स्ट बात करें, In ICl two plus, ICl two minus and ICl four minus, sum of the bond pair and lone pair on each iodine atom. Bond pair और लोन पेयर की बात करें, इसमें कितने बॉन्ड पेयर लोन पेयर हैं? दो लोन पेयर प्लस दो बॉन्ड पेयर। इसमें बात करें तीन लोन पेयर प्लस दो बॉन्ड पेयर। इसमें बात करें दो लोन पेयर प्लस चार सिग्मा, दो लोन पेयर प्लस चार सिग्मा। तो यहां बेटा सम कितना हो गया? चार, यहां कितना हो गया? पांच, यहां कितना हो गया? छह, चार पांच और छह। अपना आंसर आ जाएगा फोर्थ आंसर आ जाएगा। कौन सा आ जाएगा? फोर्थ आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं, as per valency bond theory a multiple bond between two atom always contain. Multiple bond होगा जो उसमें एक सिग्मा तो होगा ही होगा अकॉर्डिंग टू वीबीटी। वीबीटी की अगर बात करें तो वीबीटी ये कहती है पहले क्या बनता है, सिग्मा बॉन्ड बनता है, फिर पाई बॉन्ड बनता है। तो अपन कहें इसमें क्या होंगे, वन सिग्मा बॉन्ड तो होगा ही होगा, बिल्कुल ऑलवेज सिग्मा बॉन्ड अपने प्रेजेंट होगा। नेक्स्ट बात करें, ये आयनिक बॉन्ड पे बेटा क्वेश्चन है, which of the following incorrect, क्या चीज इनकरेक्ट? हाइड्रोक्साइड की सॉल्युबिलिटी टॉप टू बॉटम जाते हैं, हाइड्रोक्साइड की सॉल्युबिलिटी टॉप टू बॉटम जाते हैं तो इंक्रीज होती है बेटा। हाइड्रोक्साइड, हाइड्रोक्साइड के लिए स्पेशल याद रखोगे इसकी सॉल्युबिलिटी भी है, चाहे तो सॉल्युबिलिटी बात करें या थर्मल स्टेबिलिटी बात करें, दोनों ही चीजें टॉप टू बॉटम जाने पर इंक्रीज होती है, तो ये ऑप्शन अपना राइट है। नेक्स्ट बात करें, ये हाइड्रोक्साइड फिर आ गया, सॉल्युबिलिटी ऑर्डर बता रहा है, ये भी बिल्कुल सही बात है। नेक्स्ट बात करें थर्मल स्टेबिलिटी, हाइड्राइड की थर्मल स्टेबिलिटी देखिए टॉप टू बॉटम जाने पर हाइड्राइड की थर्मल स्टेबिलिटी डिक्रीज होती है, तो ये सही है। तो अपना करेक्शन कौन सा आ गया, परक्लोरेट की सॉल्युबिलिटी है टॉप टू बॉटम जाने पर क्या होगी, इन डिक्रीज होती है, तो अपना आंसर आ गया थर्ड, थर्ड इनकरेक्ट हो गया अपना। नेक्स्ट बात करें stability of species L I two, L I minus, L I plus. पहले सबसे पहले बेटा इनका बॉन्ड ऑर्डर काउंट करें, बॉन्ड ऑर्डर काउंट किया, इसका कितना आया वन, इसका कितना आएगा पॉइंट पांच और इसका भी कितना आएगा पॉइंट पांच। अगर इनका बॉन्ड ऑर्डर सेम आ रहा है, बॉन्ड ऑर्डर सेम आ रहा है, बॉन्ड ऑर्डर सेम आएगा तो अपन क्या देखेंगे, ओवरलैपिंग देखेंगे। क्या ओवरलैपिंग, ओवरलैपिंग भी सेम है इनमें। फिर अपन देखेंगे एंटी बॉन्डिंग और बॉन्डिंग में इलेक्ट्रॉन, जिसके एंटी बॉन्डिंग में इलेक्ट्रॉन ज्यादा होंगे उसकी स्टेबिलिटी कम होगी, तो सबसे ज्यादा स्टेबल कौन हुआ, एल आई टू प्लस, उसके सबसे ज्यादा स्टेबल हुआ L I two, L I two, फिर आ जाएगा एल आई टू प्लस और फिर आ जाएगा L I two minus, answer आ जाएगा अपना फोर्थ। नेक्स्ट बात करें, which of the following will form hydrogen bond with another molecule of same substance. कौन सा हाइड्रोजन बॉन्ड का फॉर्मेशन करता है, तो हाइड्रोजन बॉन्ड के लिए क्या होना चाहिए बेटा, हाइड्रोजन फोन से जुड़ा हुआ होना चाहिए, फ्लोरीन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन से जुड़ा होना चाहिए। तो ये बात करें एच थ्री पी ओ फोर की स्ट्रक्चर बताएं, तो यहाँ हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो जाएगी, तो अपना आंसर आ जाएगा थर्ड आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट बात करें, कह रहा है identified the X and Y respectively in given reaction. X and Y को देखना है। SO3 एनहाइड्राइड है किसका, H2SO4 का, ठीक है। इसकी रिएक्शन किससे कराएं, <coughs> वो सॉरी वाटर से करवा देंगे तो अपने पास क्या बन जाएगा, D2SO4 बन जाएगा। वाटर यहाँ पर हैवी वाटर लेंगे, क्या लेंगे, हैवी वाटर, तो X क्या आ जाएगा अपने पास, D2O, D2 इसकी रिएक्शन Y से कराएं तो Y से एसिड की रिएक्शन कराएंगे तो अपने को क्या बनती है, डी सी डी फोर बनता है। तो कार्बाइड लेते हैं तो मीथेन ये तो देता है एसिटिलीन, ये मीथेन देता है, परंतु यहाँ कौन नहीं है, डी टू ओ नहीं है, ठीक है। तो अपने कार्बाइड, ये कार्बाइड क्या दे देगा, मीथेन देता है। तो अपन हैवी वाटर ले रहे हैं तो अपने पास क्या बन जाएगा, सी डी फोर बन जाएगा, तो अपना आंसर आ जाएगा थर्ड। नेक्स्ट बात करें डायपोल मोमेंट की बात करें बेटा, इसमें देखिए डायपोल मोमेंट में इसमें एक NO2 है, इसमें 120 है, इसमें इसका प्लस एम इफेक्ट लगेगा और इसका माइनस एम इफेक्ट लगेगा, तो सारी डायरेक्शन एक ही मिलेगी, तो सबसे ज्यादा मैक्सिमम किसमें हो जाएगा, थर्ड में हो जाएगा। ये अपने सिंगल चॉइस क्वेश्चन आए हुए हैं। आगे बात करते हैं इंटीजर टाइप क्वेश्चनों की। Find number of compound which have higher boiling point as compare to H2O। बेटा जी ये सभी में वांडरवाल बॉन्ड मिलेगा अपने को, जबकि H2O में क्या होता है, हाइड्रोजन बॉन्ड होती है, तो सिर्फ और सिर्फ किसका, D2O का जो बॉइलिंग पॉइंट है वो ज्यादा मिलेगा अपने को किसकी तुलना में, H2O की तुलना में, ठीक है। जीरो वन आंसर आ जाएगा अपना। याद रखना D2O हर चीज में H2O से आगे है, एक चीज को छोड़कर, पहला विद्युतांक को छोड़कर, ठीक है। नेक्स्ट बात करें, among H, H two, H E two plus, L I two, B two, B two, C two, N two, O two and F two में से प्रतिचुंबकीय स्पीसीज, तो प्रतिचुंबकीय एक अपने हो गई, ये अनुचुंबकीय होती है, दो प्रतिचुंबकीय, तीन प्रतिचुंबकीय, चार प्रतिचुंबकीय हो जाएगी, पांच हो जाएगी और छह, तो अपने पास छह प्रतिचुंबकीय स्पीसीज हो जाएंगी, कितनी, सिक्स डायमैग्नेटिक स्पीसीज हो जाएंगी, ठीक है। इनके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होता है, एमओटी से अपन कैलकुलेट कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न से कितनी प्रजातियां अस्तित्व नहीं रखती। बेटा सेकंड पीरियड वाले हैं वो कितने बॉन्ड नहीं बना सकते, छह बॉन्ड नहीं बना सकते। एक चीज तो याद आपको ये रखनी है, ठीक है। दूसरी चीज आपको ये याद रखनी है कि थर्ड पीरियड के एलिमेंट हैं वो कभी भी क्लोरीन, ब्रोमीन एंड आयोडीन को कितने पर नहीं रखेंगे, नब्बे डिग्री पर नहीं रखेंगे, मतलब S P three D two संकरण में वो नहीं रहेंगे। तो अपन बात करें, इसका फॉर्मेशन नहीं होगा, नहीं होगा, सी एल एफ थ्री नहीं होगा, ये नहीं होगा, ठीक है, तो ये भी नहीं होगा। तो ऐसे अपने पास आंसर आ जाएगा अपना सिक्स आंसर आ जाएगा, कौन सा, सिक्स अपने पास आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं, इसमें अपने पास आगे के फिजिकल के क्वेश्चन आपके कंप्लीट हो चुके हैं, ठीक है। नेक्स्ट अपन बात करेंगे एडवांस के बारे में। आज के लिए इतना ही, thank you.